पूरी दुनिया में इस्लाम का दूसरा नाम आतंक है, लेकिन यहाँ से भी हम तुमको ललकारते ज़रूर रहेंगे। कुरान तो पूरा गलत है, वो अल्लाह की किताब नहीं है।
हमारे साथ हैं शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व मुख्य वो व्यक्ति जिन्होंने हमेशा ही इस्लाम, हिंदू जितने भी मुद्दे हुए हैं अपना पक्ष बहुत ही बखूबी तरीके से रखा है। हमेशा उन्होंने सत्य को लेकर कहा है कि मैं उसके साथ खड़ा रहा हूँ। सबसे पहले सर मैं आपसे ये पूछूंगी कि आपको हम क्या बुलाएं, अब से आपका हम किस तरीके से संबोधन करें, wasim rizvi अब क्या हैं?
अब आ, मेरा नाम बदला जा चुका है। जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी मेरा नाम मुझको दिया है यति नरसिंहानंद गिरी जी ने। तो ज़ाहिर सी बात है कि अब वो नाम कागज़ों में बदला जाएगा। और देखिए, मैं एक बात ये कह दूं कि मैंने इस्लाम को त्यागा नहीं है, इस्लाम वालों ने हमको निकाला है। हमने उनको सिर्फ बताने की कोशिश ये की थी कि तुम इंसान बनो, तुम जो हैवानियत की ज़िंदगी जी रहे हो, दुनिया में एक आतंक का चेहरा बन चुके हो, इसको ख़त्म करो। कुरान जिसको तुम मानते हो, जिससे तुम आतंकवादी बनते चले जा रहे हो, वो अल्लाह की किताब नहीं है। प्रॉफिट जिनको तुम रसूल कहते हो, मोहम्मद, वो अल्लाह के मैसेंजर नहीं थे, वो एक अहंकारी व्यक्ति थे जिन्होंने 1400 साल पहले एक आ, इस्लाम के नाम पर, एक मज़हब के नाम पर, एक अल्लाह को क्रिएट करते हुए एक आतंकी ऑर्गेनाइजेशन तैयार की थी। और वही आतंकी ऑर्गेनाइजेशन जो है 1400 साल से अब तक काम कर रही है। पूरी दुनिया में इस्लाम का दूसरा नाम आतंक है। ये ये इस्लाम का दूसरा नाम आतंक मोहम्मद द्वारा दिया गया है। आज उन्हीं लोगों को मैंने रिफॉर्म करने की कोशिश की थी, उनके बीच में मैंने उनको समझाने की कोशिश की, मैंने कुरान की बातों को लिखा, मैंने मोहम्मद के चरित्र को बताया कि देखो उसका चरित्र पहचानो, ये मोहम्मद अल्लाह का रसूल नहीं हो सकता, इसका चरित्र ऐसा है। लेकिन उसके बावजूद हमको मारने की धमकियां, हमारा कत्ल करने की धमकियां, हर जुमे की नमाज के बाद हमारा यति नरसिंहानंद जी का सर काटने की धमकियां, पुतले जलाने। जुमा तुम इबादत के लिए करते हो ना, इबादत के बाद तुम आकर किसी को मारने की धमकियां दे रहे हो, तुम मेरे इना, इनामात बढ़ा रहे हो, मेरी हत्या करने के इनाम बढ़ाते हो, हर जुमे को इनाम बढ़ जाता है, तो तुम मेरा और मुझसे जुड़े लोगों की हत्याएं करने की साजिश रच रहे हो। तो जब इतनी चीज़ें हो रही हैं और तुमने हमको निकाल दिया, तो ठीक है, निकालने का तुमको अधिकार नहीं था, लेकिन तुमने समझने की कोशिश नहीं की, तुमने हमको निकाल दिया, हम निकल गए, हमने सनातन धर्म को इख्तियार कर लिया, हमें यहाँ मोहब्बत मिली, हमने कबूल किया। लेकिन यहाँ से भी हम तुमको ललकारते ज़रूर रहेंगे कि देखो इंसानियत का कत्ल नहीं होने देंगे।
सर, आपने कहा कि इस्लाम ने मुझे निकाल दिया, तो मेरा सवाल इसी से जुड़ा होगा कि क्या अगर इस्लाम धर्म इस तरीके से जिस तरीके से आपके साथ हुआ नहीं करता तो आप हिंदू धर्म को नहीं अपनाते?
हम इस्लाम में बदलाव चाहते थे और हैं, मेरी मुहिम तो जारी रहेगी। इस्लाम में हम बदलाव चाहते हैं, हम चाहते हैं रिफॉर्म हो जाएं, इंसानियत की तरफ आएं, जो हैवानियत की ज़िंदगी इनको जीना मोहम्मद ने सिखाया उसको त्याग करें, मोहब्बत करें, धर्म से लोगों से नफ़रत बीच में ना पैदा करें। इतना अगर सिर्फ अपना ले, बाकी वो कुछ माने, लेकिन अगर इतना इंसानियत के लिए आगे बढ़ जाएं, उन सारी चीज़ों को त्याग दें जो कि कुरान बताता है, जो मोहम्मद बताते हैं, तो उतना ही बहुत है। लेकिन हमने तो बहुत कोशिश की, उन्हीं ने भाई हम नहीं, उन्हीं ने भाई अगर हम कोई सवाल उठा रहे हैं उसका जवाब दो ना। कुरान पर हमने सवाल उठाया, जवाब दो। कुरान में ऐसी आयतें क्यों हैं, मोहम्मद का चरित्र ऐसा क्यों है, जवाब दो। तो तुम जवाब तुम्हारे पास है नहीं, जवाब तुम दे ही नहीं सकते, इसलिए तुम हमको मारने के लिए, हमारी हत्या करने के लिए साजिश रच रहे हो। और जहां हमें मोहब्बत मिली मैंने कबूल कर लिया है, मेरा अधिकार है।
जितेंद्र जी, आपने 26 आयतों के खिलाफ सवाल उठाए थे, उसके बाद से मैं यही पूछूंगी, अब जब आप हिंदू धर्म में तब्दील हो गए हैं तो क्या आप तब भी वो जंग जारी जारी रखेंगे कि वही 26 जो आयत पहले जो सोच आपकी थी वो आज भी वही सोच है? क्या आप जंग जारी रखेंगे?
मैंने कुरान में रियायत की बात की थी, कुरान तो पूरा गलत है, वो अल्लाह की किताब नहीं है। उसमें रियायत की बात यह की थी कि शायद समझौता हो जाए, काफिर कहकर जिन लोगों को, यानी कि सनातन धर्म के लोग भी उनके लिए काफिर हैं, जो अल्लाह को अल्लाह न माने, जो अल्लाह की किताब से इनकार करे, जो अल्लाह की आयतों से इनकार करे, जो जो रसूल को रसूल न माने, वो काफिर है और उसकी हत्या कर देना इस्लाम में जायज़ है। तो अगर के ये चीज़ें तुम मानते रहोगे तो तुम इंसान बन नहीं सकते। तो हमने वो चीज़ों का विरोध किया और ये विरोध हमेशा जारी रहेगा, इससे हम पीछे थोड़ी ना हटे, वो तो विरोध हम जारी रखेंगे।